आपकी विधानसभा के या पूरे जनपद या प्रदेश की हम बात करें तो जितना हैंडपंप आपने अपने विधानसभा में दिया, शायद उतना हैंडपंप जो है किसी अन्य विधानसभा में नहीं मिल पाया। तो ऐसे में क्या लगता है कि जो ये हैंडपंप बा, बांटे जाने का सिलसिला है वो थमेगा या अभी और ये रफ्तार पर चलता रहेगा?
देखिए, ये हैंडपम्प का सिलसिला कभी बंद नहीं होगा। पहले मैं पांच घरों के बीच में एक हैंडपम्प देता था और अब हम तीन घर के बीच में एक हैंडपम्प देंगे। पहले हम हैंडपम्प जब हम देते थे अक्षर फाउंडेशन के जरिए, हम इनके गुजारिश करेंगे, हमारी अक्षर फाउंडेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रिया दत्त जी हैं और हमारी मिसेज जो है वो वो अपना नरगिस दत्त की हैं और ये अक्षर फाउंडेशन की है। मैंने उनसे गुजारिश किया कि अभी भी जो मैंने हैंडपम्प लोगों को दिया था वो हैंडपम्प लोगों के घरों में पड़ा है। किस लिए पड़ा है? जब उनसे पूछा तो लगवाई के अभाव में पड़ा है कि हमारे पास पैसा नहीं है लगाने के लिए। तो हमने यह निर्णय लिया है कि अक्षर फाउंडेशन में तीन घर के बीच में हम एक हैंडपम्प देंगे, लेकिन लगवाई के साथ, और अक्षर फाउंडेशन का हैंडपम्प वहाँ लगेगा ताकि लोगों को शुद्ध जल मिले। लोग आएंगे, फार्म भरेंगे, जो प्रक्रिया है वो पूरी करेंगे। अक्षर फाउंडेशन का बहुत जल्द एक कार्यालय खुलने जा रहा है। कि देखिए, मैं राजनीतिक पार्टी हूँ, मैं राजनीतिक दल में हूँ, तो मेरे जो कार्य क्षेत्र में जितना आएगा वही मैं करूँगा। अक्षर फाउंडेशन की एक भूमिका है, कहीं वो खाली सैदपुर के लिए नहीं है, लोग और जगह से भी आएंगे तो भी हम मदद करेंगे।
ऐसे में विधायक जी, हैंडपंप के साथ जो एक बात के लिए और आपको लोग जानते हैं वो है मृत लोगों के बॉडी को जो है बम्बई से यानी मुंबई शहर से उनके गांव तक पहुंचाना। इस तरह की सोच जो है, काम तो लोग बहुत करते हैं, लेकिन इस तरह की जो
कि मैं 2007 में जब मैं चुनाव लड़के यहाँ से गया था, कांग्रेस से चुनाव लड़ा था, मैं हार गया था। और हारने के बाद मुझे ये सीख यदि कहीं से मिली है तो एक मुस्लिम परिवार से मिली है। एक मुस्लिम महिला कुरैशी थी जो भितरी गांव की थी। 2007 में मई महीने में यहाँ पे चुनाव हो चुका था। मई के टाइम में उसने मुझे फ़ोन की और कही कि मेरा बेटा भगवती हॉस्पिटल में रेलवे से कट के गिरा है, मैं मेरे बेटे को देखना चाहती हूँ। तो मैंने कहा, बहन आपका मैं टिकट करा देता हूँ, आप आकर के अपने बेटे को देख लेना। तो वो महिला रो के कह रही कि हे बचवा, का तू हमरे भैया के हमरे यहाँ ना भेज सकत है ताकि हमारा पूरा परिवार देख सके। तो उसकी बात मुझे लगी। पहला वाकया था कि मैं बोरीवली अस्पताल गया, डेविड नाम का आदमी है माहिम में, उससे मैंने कांटेक्ट किया। तो पहली बॉडी में 2007 में मई महीने में मैंने भेजा। सहारा की फ़्लाइट से बॉडी आई। जब बॉडी आई तो उस वक्त बनारस जनपद में एम्बुलेंस ढूंढने पे नहीं मिली।
मेरा भाई मोती अभी फैज़ आलम बैठे हुए हैं, गुड्डू भाई हैं, अजमल हैं, संजय हैं, सानू हैं, आशु दुबे वगैरह, इन लोग कमांडर गाड़ी में ताबूत में से बॉडी को निकाल करके चद्दर में लपेट करके ये लोग लेके आए। जब लाए तो भीतरी गांव में जैसे लगा कि मेला लगा हुआ है, लोग कहने लगे कि बम्बई से बॉडी आई है। उसके बाद मेरे छोटा भाई अनुज मोती ने कहा कि भैया यहाँ पे एम्बुलेंस की बड़ा अभाव है। तो मैंने प्रिया दत्त से बात किया और फिर बाद में पंद्रह बीस दिन में मैंने एक एम्बुलेंस वहाँ से अक्षर फाउंडेशन की भेजा। उसके बाद जो ये सिलसिला चला और आज तक चलता आया, लेकिन इसमें हमने और कुछ बदलाव किए हैं कि खाली मुंबई नहीं, हैदराबाद है, दिल्ली है, मद्रास है, गुजरात है, जहाँ पे प्लेन की सुविधा है, जो हमारा ये कार्य करता है उससे हमने संपर्क किया कि यदि दिल्ली में भी कोई मर जाएगा, मैंने दिल्ली से भी लोगों को भेजा है, तो उनकी बॉडी को भी हम भेजने का काम करेंगे। बशर्ते अभी कोरोना काल के अंदर कोविड के वजह से आर्टिफिशियल रिपोर्ट है, कोरोना की सर्टिफिकेट, पोस्टमार्टम होने के बाद ही बॉडी बाई प्लेन आती है। और हम कोशिश कर रहे हैं अभी दो तीन एम्बुलेंस हम और डालेंगे कि यदि प्लेन में बॉडी ना आ सके तो बाई एम्बुलेंस हम घर भेज सकें। तो ये हमारा जो दायरा खाली मुंबई से था कि मैं मुंबई में रहता था, कार्यक्षेत्र मेरा उत्तर प्रदेश सैदपुर था, लेकिन मैं मुंबई से पूरे उत्तर प्रदेश बिहार तक भिजवाने का काम करता हूँ। और अभी तक हमने किसी से अक्षर फाउंडेशन के लिए कभी हमने डोनेशन नहीं मांगा है, लेकिन लोग खुशी से अपने मर्जी से लाखों लाख रुपया अक्षर फाउंडेशन को मदद करते हैं। बहुत जल्द पहला कार्यालय अक्षर फाउंडेशन का सैदपुर के कार्यालय के बगल में वो जो बिल्डिंग बनी है उसमें उसका उद्घाटन होने वाला है। मैं कोशिश करूंगा कि भूमिका चावला और हमारी बड़ी बहन प्रिया दत्त के हाथों से मैं उसका उद्घाटन कराऊं। मैं उनका समय लेकर बहुत जल्द बताऊंगा कि अक्षर फाउंडेशन का एक कार्यालय यहाँ है जो सामाजिक सेवा करेगा लोगों के लिए, दुखियों के लिए। मैं बहुत कुछ करना चाहता हूँ क्योंकि।
ऐसे।